Hi everyone, this is Deepika. I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से स्वागत है Study with Comfort में, और आज हम Karl Marx का Dialectical materialism का कंसेप्ट समझने की कोशिश करेंगे। सो, काफ़ी डिटेल में होगा और मोस्ट uh, इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा इस डिस्कशन का, जो ये फिगर, इस फिगर के द्वारा ट्रस्ट मी गाइज आपको बहुत ही आसानी से जो मार्क्सिस्ट Dialectical materialism है वो समझ में आ जाएगा। तो मैं इसी इस इस पूरे फ्लो चार्ट को एक्सप्लेन करूंगी। थोड़ा सा पहले बेसिक इंट्रोडक्शन लेंगे हम और फिर इसके बाद से इस कंसेप्ट को डिटेल में हम समझने वाले हैं। तो वीडियो को मैं डिटेल में शुरू करूँ इससे पहले हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार मेरे चैनल में आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बटन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इस चैनल पर मैंने बहुत सारे Political Science पर लेक्चर्स लिए हैं और UGC NET से रिलेटेड मैं गाइडेंस प्रोवाइड करती हूँ। तो अगर आपको आ, आप अगर UGC NET की प्रिपरेशन करते हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, आपको हेल्प ज़रूर मिलेगी। सो Dialectical materialism की बात करें हम यहाँ पर, तो इसमें बेसिकली सबसे मेन एम क्या है, आपको ये समझना होता है कि कोई कंसेप्ट का मेज क्या चीज़ को यहाँ पर हमें एक्सप्लेन कर रहा है। सो Dialectical materialism हमें ये बता रहा है कि जो सोसाइटी है ये इसका डेवलपमेंट कैसे हुआ है। जो आज सोसाइटी, जिस मॉडर्न सोसाइटी पे आज हम रह रहे हैं, इस सोसाइटी का डेवलपमेंट किस किस स्टेजेस में हुआ है। So in terms of evolution, in terms of change या इन टर्म्स ऑफ मोशन, जो हमारी हिस्ट्री है या सोसाइटी है, from one state to another ये कैसे हुआ है, इसी प्रोसेस को एक्सप्लेन करने के लिए Karl Marx ने जो Dialectical materialism एक मेथड अडॉप्ट किया था, एक प्रोसेस अडॉप्ट किया था। और इस प्रोसेस में मेन बेस है कि जो चेंजेस हो रहे हैं सोसाइटी में from one state to another, ये चेंज बेस्ड है इकोनॉमिक फैक्टर्स पे। तो सोसाइटी में जो हिस्टोरिकल चेंजेस होते हैं, प्रेजेंट में हम जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी देख रहे हैं, ये सब किसका प्रोडक्शन है, किस किसकी देन है, इकोनॉमिक फैक्टर्स की देन है। तो अगर हमें सोसाइटी में हिस्टोरिकल चेंज या सोसाइटी में हमें डेवलपमेंट समझना है तो हमें किन फैक्टर्स का एनालिसिस करना होगा, इकोनॉमिक फैक्टर्स का। और हम इसे हिस्टोरिकल क्यों कह रहे हैं? हिस्टोरिकल इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हम यहाँ पर क्या एनालिसिस कर रहे हैं कि भाई सोसाइटी इवॉल्व कैसे हुई है, सोसाइटी का डेवलपमेंट कैसे हुआ है, सोसाइटी का में चेंजेस कैसे आए हैं, राइट राइट? एक स्टेज से दूसरी स्टेज में, अभी जैसे मान लीजिए हमारी जो प्रेजेंट मॉडर्न सोसाइटी है वो इस स्टेज तक कैसे पहुंची है, इसके पहले की स्टेज क्या थी, फिर इसके पहले की स्टेज क्या थी, शुरुआत कहाँ से हुई थी। तो ये हिस्ट्री में जो मूवमेंट हो रहा है, जो चेंजेस आ रहे हैं, डेवलपमेंट हो रहा है, ये किस तरीके से आ रहे हैं, किन फैक्टर पर बेस्ड है। तो हम एक तरीके से एनालिसिस कर रहे हैं ना कि ये डेवलपमेंट कैसे हुआ है, इसीलिए हम इसे हिस्टोरिकल कह रहे हैं। Getting it?
अब हम ये भी समझेंगे कि मटीरियलिज्म क्यों कह रहे हैं इसे। देखो कॉन्सेप्ट बहुत आसान है अगर आप इन टर्म्स को समझ ले रहे हो तो। कई बार आपको Historical materialism भी देखने को मिलेगा। ओके, तो आप देखोगे हिस्टोरिकल समझ में आ गया कि क्यों है हिस्टोरिकल, क्योंकि हम सोसाइटी में जो डेवलपमेंट हुआ है, इवोल्यूशन हुआ है from one state to another, कि हम जो जो मास्टर्स एंड स्लेव सोसाइटी थी वहाँ से लेकर हम फ्यूडल सोसाइटी में पहुँचे, फिर फ्यूडल सोसाइटी से हम प्रेजेंट कैपिटलिस्ट सोसाइटी में पहुँचे। तो ये हम कैसे पहुँचे हैं? जैसे भारत में भी एक टाइम पे जमींदारी व्यवस्था होती थी, तो जमींदारी व्यवस्था को डिस्ट्रॉय करके अभी हम प्रेजेंट में डेमोक्रेटिक सोसाइटी पे रह रहे हैं। तो ये चेंजेस कैसे हुए हैं? तो हिस्टोरिकल एक शब्द का मीनिंग समझ में आ गया। दूसरा, हम इसे मटीरियलिस्टिक क्यों कह रहे हैं, इसके दो कारण हैं। पहला ये है कि जो सोसाइटीज़, जो सोसाइटी में जितने भी स्ट्रक्चर्स हैं, सोसाइटी में जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं, ये सारे किस पर बेस्ड हैं? मटीरियलिस्टिक फैक्टर्स पे, ना कि मेटाफिजिकल फैक्टर्स पे। मेटाफिजिकल फैक्टर्स जहाँ पर हम आइडियाज़ एंड ऑल की बात करेंगे। Karl Marx ने अपने डायलेक्टिकल मटीरियल मटीरियलिज्म की जो प्रोसेस है, जो लॉजिक ऑफ मोशन है, वो एनालाइज की है on the basis of matter. ये ध्यान रखना है, यहाँ पर मैटर को कंसीडर किया गया है as a basic unit of change, कि जो सोसाइटी में चेंजेस हो रहे हैं, डेवलपमेंट हो रहे हैं, इवोल्यूशन हो रहे हैं, वो किस आधार पर हो रहे हैं? क्योंकि मैटर पर चेंज हो रहे हैं, मटीरियलिस्टिक फोर्सेस पर चेंज हो रहे हैं, इकोनॉमिक फैक्टर्स पर चेंज हो रहे हैं, और इस आधार पर हम इसे मटीरियलिस्टिक कहते हैं या Dialectical materialism कह रहे हैं। तो ये मटीरियलिज्म टर्म को मैं एक्सप्लेन करना चाह रही थी आपको। ओके, तो change in the society has been understood in terms of material production. Second, understanding of change. Change का मतलब समझ रहे हो, जो सोसाइटी में डेवलपमेंट हो रहा है from one state to another state, ये चेंजिंग किस पर बेस्ड है? Changing material condition, not ideas. जैसे हीगल ने क्या कहा था, हीगल ने कहा था कि भाई जो सोसाइटी में चेंजेस होते हैं, सोसाइटी में जो डेवलपमेंट होते हैं, वो आइडियाज़ पर बेस्ड होता है। ह्यूमन थिंकिंग चेंज होती है, आइडियाज़ चेंज होते हैं, इस आधार पर हमारे सोसाइटी में इवोल्यूशन होता है, सोसाइटी डेवलपमेंट करती है। जबकि Karl Marx कहते हैं नहीं, हीगल तो भाई उल्टा खड़ा है, सर के बल पर खड़ा है, हमें इस हीगल के जो हीगल का कंसेप्ट है, हीगल को हमें सीधा करना है, इसे पैर के बल खड़ा करना है। ये आपने सुना होगा इस Karl Marx में।
क्यों कह रहे हैं? क्योंकि भाई आइडियाज़ बेसिक यूनिट है ही नहीं चेंज की, Karl Marx कह रहे हैं यहाँ पे। Karl Marx कह रहे हैं कि जो बेसिक यूनिट है चेंज की वो मटेरियल कंडीशंस हैं, मैटर मतलब इकोनॉमिक फैक्टर्स पर चेंज हो रहे हैं, इसीलिए सोसाइटी में डेवलपमेंट हो रहा है, चेंज हो रहा है, राइट। जैसे पहले क्या होता था, एरिस्ट, अभी मैं फिगर से समझाऊंगी, अभी नहीं समझाऊंगी, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो बेसिक मेरा मतलब है यहाँ पर आपको हिस्टोरिकल टर्म समझ में आया कि क्या होता है, मटीरियलिज्म समझ में आया क्या है। अब नेक्स्ट समझ लेते हैं डायलेक्टिकल क्या है इस कंसेप्ट पे। तो जो डायलेक्टिकल है एक, ये एक प्रोसेस है या मेथड है जिसके द्वारा हम स्टडी कर रहे हैं स्टडी ऑफ द चेंज. जो सोसाइटी में चेंज हो रहा है ना, वो कैसे हो रहा है, इस प्रोसेस को समझने के लिए एक मेथड की ज़रूरत पड़ी। मेथड क्या यहाँ पे लिया, लिया गया, डायलेक्टिक मेथड। तो हम पहले थोड़ा सा हम डायलेक्टिक को समझ लेते हैं। तो एंशिएंट ग्रीक टाइम पे डायलेक्टिक को जो टर्म था इसे हम डिस्कोर्स या डिबेट के नाम से जानते थे। अगर आपने प्लेटो को पढ़ा है तो आपको पता होगा प्लेटो ने एक डिबेट रखी थी कि व्हाट इज़ जस्टिस, और व्हाट इज़ जस्टिस में उन्होंने कई सारे स्कॉलर्स के साथ में डिबेट की थी और उनके जो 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 अदर स्कॉलर्स थे उन्होंने जो पॉइंट ऑफ व्यू दिया था अपना जस्टिस को लेकर, उसको निगेट किया गया, रिजेक्ट किया गया था किसके द्वारा, प्लेटो के द्वारा, और फिर प्लेटो ने अपना जस्टिस का आइडिया दिया था। तो एंशिएंट टाइम में जो डायलेक्टिक्स था, मतलब जो ये डिबेट की प्रोसेस हुआ करती थी, इसका इस्तेमाल किया जाता था ट्रुथ को फाइंड आउट करने के लिए। तो यहाँ पर बेसिकली इस डिबेट में एक आर्गुमेंट जनरेट होता था, फिर उसका काउंटर आर्गुमेंट जनरेट होता था, और इस तरीके से हम क्या करते थे, जो अपोनेंट या अदर कॉन्ट्राडिक्टरी आर्गुमेंट होते थे, जैसे मान लीजिए जस्टिस का कंसेप्ट है तो कहा गया कि भाई किसी का उधार देना, अब उधार देना तो इसको हम निगेट करेंगे ना, एक काउंटर आर्गुमेंट देंगे। या मान लीजिए कि पावर ऑफ पावरफुल पीपल्स के लिए होता है जस्टिस, तो भाई what about the weak people, हम एक काउंटर आर्गुमेंट लाएंगे ना कि what about the weak people. अगर justice is all about the strength and the powerful people, तो उनका क्या होगा जो वीक होंगे, तो हमने इस स्टेटमेंट को निगेट कर दिया। इसी तरीके से एंशिएंट टाइम पे आर्गुमेंट एंड काउंटर आर्गुमेंट किए जाते थे ट्रुथ को फाइंड आउट करने के लिए, और फिर फिर उस आर्गुमेंट और डिबेट में जो कॉन्ट्राडिक्टरी आर्गुमेंट्स होते थे उनको डिस्क्लोज, एक तरीके से क्लोज कर दिया जाता था और हम ट्रुथ तक पहुंच जाते थे।
तो अभी ये डायलेक्टिक प्रोसेस समझ में आया कि ये डिबेट कैसे काम करती थी। So in the same manner Karl Marx और हीगल ने भी इस प्रोसेस को यूज़ किया है सोसाइटी में डेवलपमेंट की जो है उसको समझाने के लिए। तो अगर हमें हिस्टोरिकल इवोल्यूशन की प्रोसेस को समझना है, हिस्टोरिकल इवोल्यूशन समझ रहे हो कि समाज में डेवलपमेंट या समाज में विकास कैसे हुआ है, सोसाइटी डेवलप कैसे की है, इस प्रोसेस को समझाने के लिए यहाँ पर जो डायलेक्टिक प्रोसेस का इस्तेमाल किया गया। और इस प्रोसेस में टू एंटागोनिस्टिक फोर्सेस होते हैं, मतलब दो अपोजिट फोर्स हमेशा काम करते हैं, इंटरैक्ट करते हैं, और उसमें से जो, जो जैसे कि थेसिस, एंटीथेसिस, then synthesis, और इस टू एंटागोनिस्टिक फोर्सेस एंड जो होते हैं इंटरैक्ट जब करेंगे तो इसमें एक न्यू स्ट्रक्चर बनकर आता है। जैसे यहाँ पे contra argument and counter argument में क्या आ रहा था, ट्रूथ आ रहा था। इसी तरीके से यहाँ पर टू अपोजिट फोर्सेस जब इंटरैक्ट कर रहे हैं उसके बाद एक न्यू स्ट्रक्चर प्रोड्यूस होता है। एक अगर आपको नहीं समझ में आए तो मैं एक एग्जांपल लेकर यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करती हूँ। देखो, ए, अभी हम मॉडर्न सोसाइटी का एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। तो कैपिटलिस्ट प्रोडक्शन, आपको कैपिटलिस्ट इकोनॉमी पता है ना कि कैसे काम करती है। कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में क्या होता है, जो, जो, जो वर्कर्स होते हैं, जो कलेक्टिव प्रोडक्शन किया जाता है लार्ज नंबर में, वो वर्कर्स के द्वारा किया जाता है। कैपिटलिस्ट मोड ऑफ प्रोडक्शंस पे क्या होते हैं, एक तरफ कैपिटलिस्ट क्लास होती है, दूसरी तरफ वर्कर क्लास होती है। कैपिटलिस्ट क्लास के पास मी जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शंस हैं, मतलब कि जैसे कि फैक्ट्रीज, लैंड, फैक्ट्रीज की ऑनरशिप है इस कैपिटलिस्ट क्लास के पास, लेकिन प्रोडक्शन किसके द्वारा किया जा रहा है, वर्कर्स के द्वारा। मेहनत किसके द्वारा की जा रही है, वर्कर्स के द्वारा। तो इन दो क्लासेस में क्या हो रहा है, these are two opposing forces, और इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो रहा है। और इस, इसी कॉन्फ्लिक्ट को ख़त्म करने के लिए जब ये ख़त्म होगा तो न्यू स्ट्रक्चर क्या आएगा, कम्युनिज्म आएगा। समझ में आया? अगर अभी भी नहीं समझ में आया तो हम फर्दर डायलेक्टिक प्रोसेस को इस फ्लो चार्ट से समझते हैं। देखो, डायलेक्टिक प्रोसेस में जो टर्म यूज़ किया जाता है थेसिस, फिर जैसे थेसिस एक आर्गुमेंट हो गया, अब इसका एक काउंटर आर्गुमेंट आएगा एंटीथेसिस जिसे हम बोलेंगे। अब, अब इन दो, एक या तो आर्गुमेंट सही होगा या तो काउंटर आर्गुमेंट सही होगा। भाई अगर आपके पास दो अपोजिट आइडिया हैं, इन दो अपोजिट आइडिया में एक ट्रुथ होगा, तो इसमें जो ट्रुथ होगा वो सिंथेसिस बन जाएगा।
Getting it? अब ये सिंथेसिस फिर से एक नया आइडिया बन जाता है, थेसिस बन जाता है और फिर से इसका एक काउंटर आर्गूमेंट आएगा। अब इसमें से जो जिसमें ट्रुथ होगा वो फिर से एक तरीके से सिंथेसिस बन जाएगा और यहाँ पर वो ट्रुथ हो गया, और ये प्रोसेस कंटिन्यू रहती है। तो यहाँ पर दो अपोजिट फोर्सेस हैं, थेसिस और एंटीथेसिस, इसकी वजह से इसे हम डायलेक्टिक कह रहे हैं। अब जो मार्क्सिस्ट Dialectical materialism है उसमें जो सोसाइटी में चेंजेस उन्होंने यहाँ पर डिस्क्राइब किए हैं कि सोसाइटी में चेंज कैसे हुआ है, सोसाइटी में मोशन या डेवलपमेंट कैसे हुआ है, तो सबसे जो शुरुआत में एकदम जो हमारी सोसाइटी होती थी, राइट, जब आदिमानव लोग होंगे तब तो कोई मतलब लैंड, कोई ना मालिक था ना कोई दास था, एक ऐसी सोसाइटी सबसे पहले थी, ओके, जिसे हम क्या कहते हैं, primitive communism. Primitive communism society में हर कोई, जैसे मान लीजिए इंसान जंगलों में रह रहा है और उसे भूख लगी तो वो जंगलों में गया, शिकार करके ले आया, पेड़ पौधों से फल तोड़ करके ले आया, तो पेड़ पौधों में किसी की ऑनरशिप नहीं थी। Primitive communism, common ownership of the society था। दूसरी फैमिली को फूड चाहिए, वो जंगल में गया, पौधों से फल तोड़ करके लाया, शिकार करके लाया और अपनी फैमिली का पेट भरा। तो यहाँ पर रिसोर्सेज जो थे नेचर के, उनकी कॉमन ऑनरशिप हुआ करती थी जो वहाँ पर सोसाइटी रह रही थी। तो इसे Karl Marx कहते हैं primitive society, primitive communism sorry. अब धीरे धीरे जब एक किसी पर्सन ने लैंड को ऑक्यूपाइड कर लिया और कहा होगा कि भाई ये मेरी लैंड है या ये मेरा जंगल का एरिया है, इसमें और कोई इंक्रोच नहीं करेगा, अपनी पावर का इस्तेमाल किया यहाँ पर, ओके, तो यहाँ से शुरू होता है ये फर्दर डेवलपमेंट हुआ। तो यहाँ पर किस तरीके की सोसाइटी बनी थी, ऐसी सोसाइटी जहाँ पर पैट्रिशियंस एंड प्लेबियंस थे। पैट्रिशियंस का मतलब इन्हें मास्टर्स कहा जाता था और ये स्लेव्स होते थे। पैट्रिशियंस मास्टर्स कौन होते थे एंशिएंट टाइम पे? हमने प्रिमिटिव सोसाइटीज़ का देख लिया। एंशिएंट टाइम पे जो एक फर्दर स्टेट था सोसाइटी का, एक जो सेकेंड स्टेज आई, उसमें पैट्रिशियंस जिन्हें मास्टर्स बोलते थे, ये एरिस्टोक्रेट होते थे। यहाँ पे ये देख लो, मैंने लिख रखा है। Okay, let me change the ink of this so that you can get better idea. Okay, so ये एरिस्टोक्रेट होते थे या नोबल मैन कहते थे जिन्हें, जो सोसाइटी में कहते हैं ना एरिस्टोक्रेट है। ओके, तो ये जो पैट्रिशियंस थे ये मास्टर्स कहलाए और जो प्लेबियंस थे ये कॉमन मैन हुआ करते थे, ये स्लेव्स बनते थे जो इन एरिस्टोक्रेट या नोबल मैन के लिए काम करते थे, गुलामी करते थे। तो ये स्लेवरी सिस्टम था यहाँ पर एंशिएंट टाइम पे। आपने बहुत अच्छे से ये पढ़ा होगा, एरिस्टोटल ने इवन सपोर्ट भी किया था स्लेवरी सिस्टम को।
फिर फर्दर तो यहाँ पर ये क्या है, थेसिस, ये एंटीथेसिस, काउंटर। और यहाँ पर फिर जब ये भाई ये सिस्टम फर्दर इवॉल्व हुआ तो इसमें से बनकर आया फ्यूडल लॉर्ड्स। अब फ्यूडल सोसाइटी में जो मास्टर्स हुए, जिनके पास जो रिसोर्सेज थे उनकी उनकी डोमिनेंस थी या एक तरीके से ऑनरशिप थी, वो फ्यूडल लॉर्ड्स हुआ करते थे और इनके अंडर में मैनोरियल सर्फ्स काम करते थे। तो फ्यूडल लॉर्ड्स जिनके पास लैंड की ऑनरशिप थी, मतलब ये मालिक होते थे ज़मीनों के, और इनके अंडर में ये सर्फ्स काम करते थे जिन्हें फ्यूडल सर्विट्यूड कहेंगे हम, या तो ये ऐसे जैसे हम अगर कहें कृषि दास, जो इनकी जो फ्यूडल लॉर्ड्स थे इनकी लैंड में काम करते थे, ये यहाँ पर रहते थे, इनका काम यहाँ पर काम करते थे, इनके लिए काम करते थे। एक तरीके से ये भी दास थे, लेकिन दास को मार्केट में बेचा जाता था, ये लीगली बाउंड थे यहाँ पर। तो आप यहाँ पे समझ रहे हो कि हर एक सोसाइटी में दो क्लासेस, वो भी एंटागोनिस्टिक क्लासेस प्रेजेंट रही हैं। एक वो क्लास जिसका रिसोर्सेज पर एक तरीके से हक था, ऑनरशिप थी, मालिकाना हक था। एक दूसरी क्लास थी जो जिसका मालिकाना हक नहीं था, वो सिर्फ स्लेव की तरीके काम करते थे, दास के रूप में काम करते थे। तो स्वाभाविक सी बात है यहाँ पर एक्सप्लॉइटेशन होगा ना किसी एक क्लास का। अब बहुत ही नेचुरल है कि किस क्लास का यहाँ पर <clears throat> सॉरी किस क्लास का यहाँ पर एक्सप्लॉइटेशन होगा, जिसके पास रिसोर्सेज नहीं है, जो पावरफुल नहीं है, उसी का तो होगा यहाँ पर एक्सप्लॉइटेशन। तो जो एंशिएंट टाइम था यहाँ पर प्लेबियंस का जो स्लेव्स होते थे इनका एक्सप्लॉइटेशन किया जाता था पैट्रिशियंस के द्वारा, जो एरिस्टोक्रेट्स थे इनके द्वारा। वहीं पर फ्यूडल सोसाइटी में मैनोरियल सर्फ्स थे जो जो लैंड में काम करते थे, वर्कर्स थे, उनका एक्सप्लॉइटेशन किया जाता था फ्यूडल लॉर्ड्स के द्वारा। ओके, अब मॉडर्न सोसाइटी में आते हैं। सो मॉडर्न सोसाइटी में आप देखेंगे कि यहाँ पर यहाँ पर क्या है, दो एंटागोनिस्टिक क्लासेस, एक बुर्जुआइज कैपिटलिस्ट क्लास और दूसरी है प्रोलिटरेट वर्कर क्लास। प्रोलिटरेट कौन सी क्लास है, जिसमें वर्कर्स होते हैं जो फैक्ट्रीज में काम करते हैं और इन वर्कर्स का एक्सप्लॉइटेशन किया जाता है इस इन कैपिटलिस्ट बॉसेस के द्वारा जो फैक्ट्रीज के मालिक होते हैं। ओके, तो यहाँ पर Karl Marx कह रहे हैं कि हमें इस इस Dialectical materialism में जो ये प्रोसेस चल रही है हिस्टोरिकल डेवलपमेंट की, इसका एंड कहाँ होगा जाकर, जब हम फिर से कम्युनिज्म इस्टेब्लिश करेंगे। और इस डायलेक्टिकल प्रोसेस या Dialectical materialism की हाईएस्ट स्टेज क्या होगी, कम्युनिज्म। अब इस कम्युनिज्म में कोई जो क्लास स्ट्रगल है वो नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर हमने क्लासलेस सोसाइटी बना दी।
क्लासलेस सोसाइटी, स्टेटलेस सोसाइटी बना दी हमने यहाँ पर। यहाँ पर कोई क्लासेस नहीं है। जो जैसे कि प्रिमिटिव कम्युनिज्म में जंगल का जब टाइम था, जब सबकी कॉमन कॉमन ऑनरशिप थी नेचर पर, रिसोर्सेज पे, सो कम्युनिज्म में भी जो इकोनॉमिक रिसोर्सेज हैं, जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शंस हैं, उन पर कॉमन ऑनरशिप है सभी लोगों की, और लोगों की नीड्स के अकॉर्डिंग उनकी फुल फुलफिलमेंट होगी, उनको प्रोवाइड किया जाएगा चीज़ें। गेटिंग इट? तो ये Dialectical materialism की हाईएस्ट स्टेज हम कम्युनिज्म में पहुंच गए, जहां पर जो दो एंटागोनिस्टिक फोर्सेस थी उसका एंड हो जाता है। गेटिंग इट? तो ये डायलेक्ट ये बहुत इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट है। आई वुड सजेस्ट यू, अगर आप इस पर आंसर लिख रहे हो तो ये फ्लो चार्ट को ज़रूर ड्रॉ करना गाइज, आपको मैसिव मार्क्स मिलेंगे, ट्रस्ट मी। एक बार बस इसे याद कर लो कि ये कैसे है यहाँ पर, और इसको बस जाकर आप सेम वहाँ पर कर देना इस चीज़ को। ओके, बहुत ही अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ट्रस्ट मी, और बहुत आसान हो जाएगा आपको अपना समझाना, आ, जो भी इवेलुएट करेगा आपकी कॉपी। तो समझ में आ गई ये प्रोसेस कि क्या है। अब हम थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड दे ले, दे लेते हैं, देख लेते हैं Dialectical materialism का। तो जो डायलेक्टिकल प्रोसेस है ये Karl Marx ने हीगल से इंस्पायर होकर लिया था। हीगल ने अपना सबसे पहले कंसेप्ट दिया था डायलेक्टिकल प्रोसेस का। जो बेसिक अंतर है Karl Marx और हीगल के मटीरियलिज्म में, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि जो हीगल थे उन्होंने कहा था कि जो फोर्सेज हैं मूवमेंट की, चेंज की, वो क्या है, आइडिया है, राइट। जो चेंज, जो सोसाइटी में मोशन हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, चेंज हो रहा है, वो किस पर बेस्ड है, आइडियाज़ पर। जबकि जो Karl Marx हैं ये कहते हैं कि फोर्स क्या है, आइडिया ना होकर क्या है, मैटर है, इकोनॉमिक फैक्टर्स, राइट। मैटर के आधार पर सोसाइटी में चेंज हो रहे हैं, डेवलपमेंट हो रहे हैं, ना कि आइडिया के आधार पर। So Karl Marx basically replaced the idealism with materialism. ये बेसिक चेंज किया Karl Marx ने हिगल, जो Hegelian notion of dialectical process था। सो Karl Marx कहते हैं कि जो मटीरियल सोर्सेज हैं, जो मैटर कंडीशंस हैं, ये ये सोसाइटी में चेंजेस लाती हैं और सोसाइटी में जो डेवलपमेंट हो रहा है ये जो मटीरियल कंडीशंस हैं इनके आधार पर हो रहा है। गेटिंग इट, ना कि human thinking. So material word है ये अपने आप में एक इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है मैटर की, ये आइडियाज़ पर बेस्ड नहीं है। तो यहाँ पर समझ में आया कि हीगल के और Karl Marx के डायलेक्टिक मटीरियलिज्म का जो नोशन है उसमें क्या डिफरेंस है।
क्रिटिकली इवेलुएट करें हम तो यहाँ पर सब जो स्कॉलर्स क्रिटिसाइज करते हैं Dialectical materialism को, पहला क्रिटिसिज्म होता है कि भाई इसने मटीरियल फैक्टर्स पर केवल फोकस किया है, इसे इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म, इकोनॉमिक रिडक्शनिज्म का नाम दिया गया है। लोगों का मानना है कि इकोनॉमिक फैक्टर के साथ साथ अदर सोशल कल्चरल फैक्टर्स हैं जो सोसाइटी को शेप करने में, सोसाइटी में चेंजेस लाने में, सोसाइटी को डेवलप करने पे भी कंट्रीब्यूट करते हैं। Karl Marx ने उन सारे फैक्टर्स को इग्नोर किया है और सिर्फ मटीरियल फैक्टर्स पर फोकस किया है, पहला क्रिटिसिज्म। दूसरा है कि जो Karl Marx हैं वो कन्फ्लिक्ट यहाँ पर जोर दे रहे हैं, एम्फसाइज कर रहे हैं conflict and ignore the social orders पे। यहाँ पर इन्होंने सिर्फ कन्फ्लिक्ट की बात की है कि सोसाइटी में क्या है, सिर्फ कन्फ्लिक्ट है, स्ट्रगल है, जबकि भाई social order, harmony, peace, cooperation ये भी तो एग्जिस्ट करता है सोसाइटी में। ओके, तो यहाँ पर, यहाँ पर एक तरीके से क्या है कि जो Karl Marx है, he is primarily on micro evolutionary aspect and ignore the micro reality of the social life. तो ये क्रिटिसिज्म हो गया। So this is all for today. I hope कि Dialectical materialism आपको समझ में आया होगा। कोई कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। एंड प्लीज़ गाइज चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा और हाँ, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना मत भूलिएगा। इंस्टाग्राम की आईडी वीडियो के इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। आप मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो फॉलो करें, वहाँ पर आप मुझे डीएम कर सकते हैं, डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं अगर आपको कोई कंफ्यूजन है या किसी कोई अदर एकेडमिक हेल्प चाहिए आपको तो। एंड गाइस गाइस प्लीज़ जितना हो सके शेयर करिएगा मेरे इस चैनल को दूसरों के साथ में, जिससे को जिससे कि मुझे अदर स्टूडेंट तक रीच आउट मिलेगी और इस चैनल की ग्रोथ में हेल्प करेगा और आपकी कंट्रीब्यूशन रहेगी। So this is a favour जो आप मुझे दे सकते हैं। And yes, see you in the next video. Thanks for watching. Keep learning, keep exploring.